नमस्कार साथियों, मैं आपका दोस्त विष्णु कुमार आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं आपके अपने YouTube channel target defence classes Jaipur में। साथियों, जैसा कि नववर्ष की शुरुआत हो चुकी है और नई उमंग और नई उम्मीदें आपके सामने खड़ी है, और जो आपकी उम्मीदें और जो उमंग है उसी के जो है बेस के ऊपर आप आगे पूरा साल जो है कार्रवाई करेंगे, तो कोई इशू नहीं है। और ये कार्रवाई करने का जो तरीका होगा वो तरीका इस प्रकार का होना चाहिए, हमारे जो लक्ष्य हमने बनाए हैं, जो उद्देश्य हमने बनाए हैं, वहाँ तक हम पहुँच सकें और जो है नए वर्ष के अंदर जो है इस चीज़ को हम आज से आगे बढ़ाएं और कंटिन्यू जो है हम ट्राई करेंगे तो निश्चित तौर पे ये वर्ष जो है हमारे लिए एक खुशियों का वर्ष होगा और हमारी जो जॉब की चाहत है वो पूरी होगी और अन्य मुकाम बहुत सारे हैं जॉब के अलावा भी जो सभी पूरे होंगे। साथियों, स्वागत है आप सभी का, हार्दिक अभिनंदन। चाय की चुस्कियों के साथ में जो हमने क्लास स्टार्ट करी थी उसके अंदर एक टॉपिक लेके आया हूँ आपके लिए, जिस टॉपिक का नाम है COP ट्वेंटी सेवन। अब COP ट्वेंटी सेवन को नाम लेते ही बड़ा कंफ्यूजन वाली बात है कि भाई क्या है ये COP twenty seven. Current affairs का टॉपिक तो है ही है, लेकिन न केवल इंडिया बल्कि पूरे विश्व के अंदर आज हम बात करें तो एक सबसे हॉट टॉपिक है वो है जलवायु परिवर्तन यानी Climate Change जो हो रहा है, जिसकी वजह से पूरा ग्लोबल वार्मिंग की स्थिति बनी हुई है और जो टेम्परेचर है इस अर्थ का बेसिक जो टेम्परेचर है वो कंटिन्यूसली जो है इंक्रीज होता जा रहा है, तो उसकी वजह से बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है। कुछ देश हैं जो डूबने वाले हैं, कुछ ऐसे तटीय क्षेत्र हैं जो पानी से गिरने वाले हैं, जहां बारिश नहीं होती थी वहां बाढ़ आ रही है, जहां बारिश होती थी वहां सूखा पड़ रहा है। ये जो चीजें हैं ये सब ये सब क्या है आपके जलवायु परिवर्तन को लेकर है और उसी के लिए जो है प्रत्येक वर्ष पूरे विश्व के एक सौ नब्बे से ज्यादा देश एक साथ मिलते हैं, बैठते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि किस तरीके से जो है इस <clears throat> जलवायु परिवर्तन को रोका जाए और ये जो अर्थ प्लेनेट है ये डेड प्लेनेट नहीं बने, इसके लिए हम क्या कर सकते हैं। तो इसी कड़ी में आप सभी का स्वागत है साथियों। आज जानेंगे COP ट्वेंटी सेवन के बारे में, जिसका अभी सत्ताईसवां वार्षिक सम्मेलन अभी हाल ही में आयोजित किया गया है। क्या है COP twenty seven? COP twenty seven का संबंध UNFCCC से है। तो ये UNFCCC ये क्या होता है, क्या हुआ है इसके COP ट्वेंटी सेवन के अंदर भारत ने क्या ऐलान किया है और पूरा विश्व किस प्रकार से जलवायु परिवर्तन और जो जलवायु से संबंधित जो विशाल विशाल काय देते हैं उसको उससे निपटने की रणनीतियां किस प्रकार तय कर रहा है। ठीक इसी कड़ी में स्वागत है आप सभी का। देखिए, खुदा का शुक्र है कि इंसान उड़ नहीं सकते और आसमान तथा धरती दोनों को बर्बाद नहीं कर सकते। <clears throat> हेनरी डेविडसन ने ये कहा है कि खुदा का शुक्र है कि इंसान उड़ नहीं सकता, अगर वो उड़ पाता तो जिस प्रकार से उसे धरती को बर्बाद किया है ठीक इसी प्रकार आसमान को बर्बाद कर देता, क्योंकि लालच की कोई सीमा नहीं है। वो ये भी चाहिए वो भी चाहिए, सब कुछ खोद दूंगा, सब कुछ ले लूंगा, सब कुछ समुद्र पी जाऊंगा। अरे वो सब कुछ बात सही है, लेकिन कम से कम एक सतत विकास का जो हमने ध्येय लिया था उसका तो ध्यान रखिए। यानी संसाधनों का यूज इस प्रकार से कीजिए कि वर्तमान की आवश्यकताओं की पूरी, हम पूर्ति तो कर पाए, लेकिन आने वाली पीढ़ी भी उस चीज को देख पाए, ये नहीं सारा हम ही खा जाए। तो ठीक इसी प्रकार से देखिए, आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर मेहनत नहीं करोगे, केवल इंतजार करोगे, तो इंतजार करने वाले को केवल उतना ही मिलता है जितना कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं। तो साथियों, इसी कड़ी में चलिए आगे बढ़ते हैं हम। और ये देखिए, ये है खबरें देश दुनिया की, क्या कहती है देखिएगा। COP 27 जलवायु परिवर्तन पर यूएन प्रमुख ने चेताया, नरक के हाईवे पर बढ़ रही है दुनिया, सहयोग करें या मरे। देखो दोनों ही बात है। इतने बड़े व्यक्ति ने, अगर इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के व्यक्ति अगर कोई ये स्टेटमेंट दे रहे हैं कि ठीक है भाई नरक के रास्ते के ऊपर ही दुनिया जा रही है, अगर इसे नहीं बचाएंगे तो ये जो है लिविंग प्लेनेट किसमें चेंज हो जाएगा, डेथ प्लेनेट में चेंज हो जाएगा। क्या बोल रहा है ये, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में ऐसी गैसें जो वायुमंडल में तापमान को बढ़ाने में सहयोग करती है, ग्रीन हाउस गैसें कहलाती है। ठीक इसी प्रकार से इन्होंने क्या कहा कि अभी जो रिपोर्ट हाल की वो ये है कि ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन के मामले में 15 गीगावाट के साथ में, ठीक है, <clears throat> 15 गीगा टन के साथ में जो चाइना एक नंबर पे है और 3.5 गीगा टन के साथ में आपका हिंदुस्तान 3 नंबर पे आता है, ठीक है। तो ये एक बड़ा ही एक विषय बना हुआ है कि किस प्रकार से ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को कम करें, ठीक है। और इंडिया जो है ग्रीन हाउस के उत्सर्जन में नंबर 3 पे आता है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं इसी कड़ी में, और ये देखो देश दुनिया की अगर बात करें तो इसी बात को लेकर बड़ी चिंता हुई और चिंता को सोल्व करने के लिए COP 27, COP का मतलब है Conference of Parties, ठीक है, Conference of Parties जो 27 है इसका एक सम्मेलन किया गया और सम्मेलन जो है कहां पर हुआ, इजिप्ट। इजिप्ट कहां पर है, सॉरी इजिप्ट जो है वो मिस्र को इजिप्ट कहते हैं, पता ना आपको, 2022 जो हुआ है। और शर्म अल शेख एक जगह है, वहां पर जो है ये सम्मेलन आपके COP 27 का ऑर्गेनाइज किया गया है। तो देखते हैं क्या खास बातें रही है इस COP 27 सम्मेलन की और आगे क्या बात है। देखो ये सब अखबार के न्यूज है, पूरा वर्ल्ड जो है इस इस प्रकार की समिट पर नजर रखता है और देखता है। क्या बोल रहा है, COP 27 establishes loss and damages fund, है ना, लॉस एंड डैमेजेस फंड हम बनाने की बात कर रहे हैं। यानी COP 27 की एक उपलब्धि मानी जा रही है कि लॉस एंड डैमेजेस फंड जो है ये बनाएंगे, ठीक है। लेकिन एक ही क्वेश्चन रह गए हैं, कुछ क्वेश्चन रह गए हैं इस लॉस एंड डैमेज फंड को लेकर। क्या रह गए हैं, ये जो लॉस एंड डैमेज फंड है इसको मैनेज कौन करेगा, इसके अंदर जो है कंट्रीब्यूशन कौन करेगा, कंट्रीब्यूशन करेगा तो कौन कितना करेगा और कब करेगा, ये कुछ चीजें रह गई है। तो COP 27 ने तो ये बोला है कि केवल हम एक लॉस एंड डैमेज फंड की स्थापना करेंगे, जो अभी आगे बताऊंगा मैं आपको, जो काम में आएगा विकासशील देशों के लिए, ठीक है। <clears throat> और लेकिन इसका मैनेजमेंट कौन करेगा लॉस एंड डैमेज फंड का। नंबर 2, इसके अंदर फंड कहां से आएगा। नंबर 3, ये जो फंड है ये कौन कितना परसेंट अरेंज करेगा, किसको कितना मिलेगा, ये सब डिसाइड होगी COP 28 में, जो कि अगले साल होगा। बात समझ में आ गई होगी। तो ये COP 27 का मैटर है। आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं ये जो COP है ये करता क्या है और किस प्रकार से COP जो है आपके अस्तित्व में आया है और क्यों जो है ये वर्तमान में महत्वपूर्ण साबित होता जा रहा है। ठीक है, आइए शुरू करते हैं। अब देखते हैं COP 27 क्या है। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, थोड़ा सा देरी बनाए रखिएगा और चीजों को समझते रहिएगा। तो देखिए भाई COP 27 क्या है, सबसे पहले ये देखते हैं COP क्या है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क यानी UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Changes, इसके बारे में बात करेंगे। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाला टॉपिक भी महत्वपूर्ण है, कई बार आता है कि वार्षिक बैठक को Conference of Parties कहा जाता है। यानी अगर कोई पूछे what do you mean by COP, COP का मतलब है कि जो UNFCCC की जो ईयरली समिट होती है उसे आप किस नाम से जानते हैं, उसे आप COP के नाम से जानते हैं, COP Conference of Parties के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, इसके अंतर्गत प्रतिवर्ष COP के माध्यम से सभी देश, सभी देश क्या करते हैं, जलवायु परिवर्तन पर चर्चा करते हैं और रणनीति पर निर्णय करते हैं। यानी जो Climate Change हो रहा है उसको लेकर डिस्कशन करते हैं कि क्या किया जाए, किस प्रकार से जो है टेम्परेचर को बढ़ने से रोका जाए, किस प्रकार से जो है प्रदूषण को रोका जाए, किस प्रकार से इस अर्थ प्लेनेट को पूरा ग्रीन बनाया जाए, तो किस प्रकार से जो है जैव विविधता को भी बचाया जाए। ये सब बातें एक दूसरे रिलेटेड है। हालाँकि जैव विविधता के लिए अलग से COP 15 यानी Conference of Parties 15 नंबर का सम्मेलन हो गया है, उसके बारे में चर्चा करेंगे कल परसों। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, जलवायु परिवर्तन को लेकर काम करने वाली एक प्रमुख ऑर्गेनाइजेशन है जो संयुक्त राष्ट्र के तहत काम करती है। जैसे Kyoto Protocol, Kyoto Protocol का आपने नाम सुना होगा, 1997 में greenhouse गैसों के उत्सर्जन को कम करने के लिए Kyoto Protocol इसी Conference of Parties के द्वारा लागू किया गया था। ये एक बाध्यकारी संधि थी। ठीक है, इसी प्रकार से पेरिस समझौता, पेरिस समझौता आपने नाम सुना होगा, 2015 में COP 21 के नाम से जो समिट हुई थी उसमें पेरिस एग्रीमेंट किया गया था, इसके बारे में चर्चा करेंगे आगे। ठीक है, ऐसे महत्वपूर्ण निर्णय इसी प्रकार की बैठक में अपनाए गए हैं। यानी Conference of Parties is very important part of the earth, यानी इस अर्थ को सेव करने के लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण जो अभी ऑर्गेनाइजेशन है, संस्था है, वो क्या है, COP है। उम्मीद है, उम्मीद है चीज आपको समझ आ रही होगी, बढ़िया तरीके से समझ आ रही होगी और जो है आप इसको एंजॉय भी कर पाएँगे, क्योंकि चीज समझ में आती है तो ठीक रहता है। देखो ट्वेंटी सेवंथ नंबर का संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन यानी UNFCCC का जो समिट है वो 6 नवंबर से 18 नवंबर, वेरी इंपॉर्टेंट डेट है, 6 नवंबर से एटीन ऑफ नवंबर। ठीक है, यहाँ पर यह सम्मेलन हुआ और कहाँ पर हुआ, 2022 में हुआ। कहाँ पर हुआ, मिस्र के कौन सी जगह पर, शर्म अल शेख, एक जगह है शर्म अल शेख जो मिस्र में है, और यहाँ पर यह सम्मेलन हुआ। इसमें देखो 90 से अधिक राष्ट्राध्यक्ष, मायना रखोगे आप, वह यानी कोई ऐसी समिट जहाँ पर 90 देशों के प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति मौजूद हों, उसकी हैसियत और उसकी कीमत और उसका जो ओहदा जो है उसका, उस सम्मेलन का आप जान सकते हैं। इसके अलावा देखिए 190 देशों के अनुमानित लगभग पैंतीस हजार प्रतिनिधि भाग ले रहे थे। यानी ये जो समिट होती है ये बहुत बड़े लेवल पे, बहुत बड़े लेवल पे ऑर्गेनाइज की जाती है ये समिट, ठीक है, क्योंकि ये किसी एक देश का मैटर नहीं है, ये सभी देशों का मैटर है ये। ठीक, इसी कड़ी में देखो आगे बढ़ते हैं, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है, एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। ये तो हमने देखा कि COP क्या होता है। अब हम ये देखेंगे कि मैं बार-बार एक चीज का नाम ले रहा हूं, UNFCCC, United Nation Framework Convention on Climate Change, ये है क्या और किस वजह से इसकी स्थापना की गई थी और इसके क्या उद्देश्य है, क्या इसके महत्वपूर्ण बा-, बातें हैं। देखिए, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन फ्रेमवर्क सम्मेलन UNFCCC क्या है? जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क जो है एक ऑर्गेनाइजेशन है जो क्या काम करती है। संयुक्त राष्ट्र के तहत एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जिसकी स्थापना 1992 पृथ्वी सम्मेलन मैं आपको जो क्लाइमेट वाला पार्ट, जो आपके बायोडाइ-, जो बायोडाइवर्सिटी और जो Climate Change वाला टॉपिक है उसके अंदर ये सब बताऊंगा कि स्टॉकहोम सम्मेलन 1972 के अंदर पहली बार किया, उसके बाद पृथ्वी सम्मेलन हुआ, पृथ्वी टू सम्मेलन हुआ। तो ठीक 1992 का जो जलवायु परिवर्तन को लेकर समिट हुआ था, जिसे पृथ्वी सम्मेलन के नाम से जानते हैं, उसके अंदर एक, एक संस्था की स्थापना की गई जिसका नाम था UNFCCC, यानी United Nation Framework Convention on Climate Change. और ये जो संस्था है, ये संस्था का मुख्य उद्देश्य, ध्येय, उद्देश्य, एम ये है कि सभी देशों को एकत्रित करके जलवायु परिवर्तन को रोकने या जलवायु परिवर्तन को अनुकूल करने के काम करती है। यानी इस अर्थ का जो है टेम्परेचर नहीं बढ़े, ग्रीनरी जो है वो बढ़े, greenhouse गैसों के उत्सर्जन में कमी आए, वातावरण जो है सुरक्षित और सही बना रहे, इसके लिए काम करने वाली एक संस्था है। समझ में आ गया होगा। एक अंतर्राष्ट्रीय समझौता है, यानी इंटरनेशनल ट्रीटी या एग्रीमेंट कह सकते हो आप इसे, इंटरनेशनल ट्रीटी है ये, जिसका उद्देश्य वायुमंडल में greenhouse गैसों के उत्सर्जन को नियंत्रित करना है। इसे वेरी इंपॉर्टेंट। अभी मैंने बताया greenhouse गैसों के उत्सर्जन में एक नंबर पे चाइना और आपका हिंदुस्तान 3.5 गीगा टन के साथ में 3 नंबर पे आ रहा है, ठीक है। अब चूंकि ये विकासशील देश है, ठीक है, और विकासशील देश अपना डेवलप करना चाहते हैं, कुछ ऐसे देश हैं जो ऑलरेडी डेवलप हो चुके हैं, उन्होंने पहले ही उत्सर्जन खूब कर लिया है, अब उन्हें उत्सर्जन करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि उनके पास ऐसी टेक्नोलॉजी भी है कि वो कम एमिशन कर पाए। लेकिन अब वो अगर ये कहें कि साहब अब Climate Change हो रहा है, आप उत्सर्जन करना बंद कर दीजिए, तो जो विकासशील देश जो अब बढ़ने लगे हैं, अगर वो कारखाने, उद्योग धंधे, फैक्ट्रियां नहीं चलाएंगे, अगर कोयले का उपयोग नहीं करेंगे, तो किस तरीके से जो है वो डेवलप कर पाएंगे? अगर वो, अ, इनका उपयोग नहीं करते हैं तो डेवलप नहीं होंगे, और अगर इनका उपयोग करते हैं तो जलवायु परिवर्तन होगा, टेम्परेचर बढ़ेगा, क्योंकि पहला एक लेवल पे टेम्परेचर तो विकासशील देशों ने पहले ही बढ़ा दिया। तो इसी बात को लेकर लड़ाई है कि भाई ऐसा फंड दो हमें जिससे हम इस प्रकार की तकनीक का इस्तेमाल कर पाए। किस प्रकार की तकनीक का? कि हम कम उत्सर्जन के अंदर भी हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज, हमारी फैक्ट्रीज जो है उसको हम चला सके, आगे बढ़ा सके। तो इसी के लिए बनाया है loss and damage fund COP 27 के अंदर। चलो आगे बढ़ते हैं।
UNFCCC is a very important भैया, एग्जाम में कभी भी आ सकता है, कोई प्री एग्जाम हो, कोई मेंस एग्जाम हो, लिखने का एग्जाम हो, कोई आंसर राइटिंग हो, हमेशा इंपॉर्टेंट रहा ही है। देखो UNFCCC सचिवालय संयुक्त राष्ट्र की एक इकाई है। देखो UNFCCC का एक सेक्रेटरीट है जो यूनाइटेड नेशन की एक यूनिट मानी जाती है। UNFCCC जलवायु परिवर्तन के खतरे पर वैश्विक प्रतिक्रिया का समर्थन करती है, यानी कोई ऐसी चीज जो सारे देश मिलकर एक साथ डिसाइड करें वो वैश्विक प्रतिक्रिया हुई, किसको लेकर? जलवायु परिवर्तन को लेकर। इसका समर्थन करती है कि अगर ये बात सही है तो हम इसको लागू करेंगे, अप्लाई करेंगे। जैसे Kyoto Protocol 1997 के अंदर इसी COP की देन है, UNFCCC के COP की देन है Kyoto Protocol. इसका मेन ऑब्जेक्ट था greenhouse emission के अंदर कमी करना, जो लागू भी किया गया और उसका कुछ फायदा भी हुआ है, ठीक है। समझौता जून 1992 पृथ्वी सम्मेलन के दौरान किया गया था, यानी जो UNFCCC है इसका एग्रीमेंट कब हुआ? 1992। कब, कहां पर हुआ? पृथ्वी सम्मेलन के दौरान जो है इसको जो है लाया गया था सबके सामने उन्नीस सौ बानवे के अंदर, ध्यान रखना। और यही समझौता 21 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को लागू हुआ। आप मुझे कमेंट करके बताइए 21 मार्च को कौन सा दिन मनाया जाता है, ये कमेंट करके बताइए आप, ठीक है। तो ये लागू कब हुआ? 1994 में, यानी 1992 के अंदर ये सबके सामने आया और 1994 के अंदर जो है इसको लागू कर दिया पूरे वर्ल्ड के लिए, ठीक है। आगे देखो, किसी जो है UNFCCC की 1995 से लगातार UNFCCC की वार्षिक बैठकों का आयोजन किया जाता है और इसे ही COP कहा जाता है। I hope you understand very well what do you mean by the COP and what do you mean by the UNFCCC, ठीक है। दोनों UNFCCC की जो प्रत्येक वर्ष बैठक होती है उन्हें ही क्या बोलते हैं? Conference of Parties बोलते हैं। पहला इसका समिट 1995 बर्लिन जर्मनी के अंदर हुआ था और 1997 में तीसरा सम्मेलन Kyoto Protocol जो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम में कई बार आ चुका है, वो भी इसी की Conference of Parties थी। इसके अलावा 2002 में <clears throat> जो है आपके हिंदुस्तान के अंदर भी नई दिल्ली के अंदर COP जो है इसका सम्मेलन हो चुका है, इसकी समिट हो चुकी है। इसके अलावा अगर हम बात करें अभी ये 27 वाला COP है जो मिस्र के अंदर हुआ है, 26 वाला जो COP था वो ग्लासगो यूके के अंदर जो है अभी किया गया है, ग्लासगो के अंदर यूके के अंदर 2000 आपके 21 में वो सम्मेलन हुआ था। उसके अंदर भारत ने ये डिक्लेरेशन किया था कि 2070 तक भारत जीरो नेट उत्सर्जन करेगा। तो ये क्या होता है जीरो नेट नेट उत्सर्जन, इसकी भी चर्चा मैं आपसे करूंगा। उम्मीद है चीज आपको समझ में आ रही होगी। 1992 पृथ्वी सम्मेलन के अंदर UNFCCC का एग्रीमेंट किया गया और 94 के अंदर ये लागू हुआ और 95 से इसकी बैठक हो रही है, इसे ही COP कहते हैं। और इसी कड़ी का COP 27 अभी मिस्र के अंदर हुआ है, जिसके अंदर क्या-क्या बातें करी गई है।
ये मैं आपको बता देता हूँ। देखो UNFCCC की वार्षिक बैठक को COP कहा जाता है और इसमें लगभग 198 कंट्रीज शामिल है। अभी देखा आपने 90 से ज्यादा तो राष्ट्राध्यक्ष शामिल हुए हैं COP 27 में और 190 से ज्यादा देशों के लगभग 35,000 पीपल जो है वहां पे आए हैं जो एक्सपर्ट हैं Climate Change को लेकर। ठीक है, चलो इसी कड़ी में अब देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये पूछा जा सकता है आपसे कि बेटा ये बताइए, क्या बताइए कि इसका सचिवालय सेक्रेटरीट कहाँ है? तो जर्मनी के बोन में। बोन एक शहर है, कहाँ का? आपके जर्मनी का। यहाँ पर जो है UNFCCC का मुख्यालय है। मुख्यालय किस प्रकार का है आप इस फोटो के अंदर देख सकते हैं। इस प्रकार का जो है मुख्यालय है। कभी मौका मिले अगर आप भी क्लाइमेट एक्सपर्ट बन जाएं तो जब जाने का मौका मिलेगा, इंडिया का रिप्रेजेंटेशन करने का मौका मिलेगा आपको यहाँ पे। ठीक है, यह संयुक्त राष्ट्र की इकाई है जो कि जलवायु परिवर्तन के खतरे पर वैश्विक प्रतिक्रिया का समर्थन करती है। ये मैं आपको ऑलरेडी ही बता चुका हूँ। जर्मनी के बॉन में जो है इसका सेक्रेटरीट है, सचिवालय है। अब देखो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण बात यह है, आरएस के मेंस में भी आ सकता है, इसके अलावा एनडीएस एडीएस के एग्जाम में या प्री कोई भी एग्जाम हो, ऑब्जेक्टिव एग्जाम हो, उसमें पूछा जा सकता है। The main point of the COP 27, क्या इंपॉर्टेंस है COP 27 की, क्यों क्या कहा गया है? ठीक है, देखिए कमजोर देशों को लॉस एंड डैमेज के तहत वित्त पोषण दिया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, यानी कमजोर देशों को क्या किया जाएगा, लॉस एंड डैमेज एक फंड बनाएंगे। ठीक है, उसके तो पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा देखिए जलवायु टेक्नोलॉजी यानी क्लाइमेट टेक्नोलॉजी, कोई ऐसी टेक्नोलॉजी जो क्लाइमेट को लेकर बनी हुई है और समाधानों को बढ़ावा देने के लिए एक नया पंचवर्षीय कार्यक्रम, यानी कोई इस प्रकार की तकनीक है जो क्लाइमेट चेंजेस को लेकर बहुत ज्यादा सेंसिटिव है या फिर Climate Change या फिर जो टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है उसको रिड्यूस करने के अंदर महत्वपूर्ण है, तो इस प्रकार की टेक्नोलॉजी के लिए भी जो है एक मिशन बनाया जाएगा। इसके अलावा COP 27 के तुरंत बाद 2030 तक एक ऐसा प्रोग्राम बनाएंगे जो क्लाइमेट चेंजेस को लेकर बड़ा सक्रिय होगा और वो ग्रीन हाउस के एमिशन को कम करने के लिए भी मददगार साबित होगा। अगर हम बात करें, देखिए 2030 तक सबसे अधिक जलवायु संवेदनशील समुदायों में रहने वाले 4 अरब लोगों के लिए लचीलापन बढ़ाने हेतु 30 अनुकूल परिणामों की एक रूपरेखा तैयार करेंगे। यानी 4 अरब ऐसे लोग जो ऐसी जगह पर रहते हैं जहां पर सबसे ज्यादा इफेक्ट है क्लाइमेट चेंजेस का, जलवायु परिवर्तन का, उसे रोकेंगे और उन्हें जो है सुरक्षित करने के लिए 30 अनुकूल परिणाम यानी 30 प्र-, 30 उद्देश्य, 30 बिंदुओं को लेकर एक रणनीति बनाई जाएगी जिसके ऊपर भी काम होगा। अफ्रीका में रोजगार के अवसर पैदा करने के लिए अफ्रीका, अफ्रीकी कार्बन बाजार पहल, अफ्रीकी कार्बन, अफ्रीकी कार्बन मार्केट इनिशिएटिव्स, ठीक है, अफ्रीकी कार्बन बाजार पहल की शुरुआत करेंगे। यानी अफ्रीका जो है वहां पर डेवलप हो और जो है एमिशन का उत्सर्जन कम हो, कार्बन क्रेडिट आपने नाम सुना होगा, ठीक, कार्बन बाजार का नाम सुना होगा, इस प्रकार की पहल अफ्रीका के लिए भी लागू करने की बात कर रहा है। अक्षय ऊर्जा को सतत विकास और आर्थिक विकास के स्तंभ के रूप में स्थापित करेंगे। यानी आपके जो रिन्यूएबल एनर्जी है वही क्या बेस, किसका बेस बनेगी? आपके सस्टेनेबल डेवलपमेंट का बेस बनेगी। सतत विकास का मतलब ये होता है कि वर्तमान में जो आपके पास में खनिज संपदा है उनका वर्तमान में इस तरह से उपयोग करें कि वर्तमान की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हुए भविष्य में, भविष्य के लिए भी उसे सुरक्षित रखा जा सके। यह आपके है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, सतत विकास। और दूसरा है आर्थिक विकास। आर्थिक विकास, इकोनॉमी जो डेवलप होती है वो आर्थिक विकास है, ठीक है। इसके साथ साथ में जो है सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर भी मजबूत होता है। तो अक्षय ऊर्जा जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो इन दोनों के लिए अच्छे से काम करेगी। अक्षय ऊर्जा के लिए जो है आपको मैंने बताया था इंटरनेशनल सोलर अलायंस, जिसमें कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच के लगभग 102 से ज्यादा देश शामिल हो चुके हैं और वो जो आपके सोलर एनर्जी है उसके ऊपर लगातार काम कर रहे हैं। और यही उद्देश्य है कि जो है सोलर एनर्जी या फिर विंड एनर्जी, इस प्रकार की एनर्जी का उपयोग ज्यादा किया जाए जिससे हमें कोयले से बिजली बनाने की आवश्यकता नहीं पड़े, ठीक है। तो कोयला नहीं जलेगा, कोयला नहीं जलेगा तो उत्सर्जन नहीं होगा, तो Climate Change में और बिजली उत्पादन करने में डायरेक्ट संबंध होता है। समझ गए बात को आप? चलो आगे बढ़ते हैं। ये कुछ खास बातें रही आपके। अब एक बार लॉस एंड डैमेज फंड के बारे में देखिए कि ये क्या कहता है और क्यों ज्यादा महत्वपूर्ण। देखिए loss and damage fund twenty seventh COP twenty seven में सभी देशों के प्रतिनिधि नुकसान और क्षति कोष, लॉस एंड डैमेज यानी नुकसान और क्षति कोष को स्थापित करने पर सहमत हुए। ठीक है, अच्छी बात है, होना भी चाहिए। अब देखो क्या करेगा ये नुकसान और क्षति कोष जलवायु परिवर्तन के प्रति संवेदनशील विकासशील देशों को में हुए नुकसान की भरपाई करने में मदद करेगा। यानी जैसे मैंने आपको समझाया कि एक डेवलप्ड कंट्री है, ठीक है, एक तो मान लो आपके यूएसए है, ठीक है, दूसरा मान लो आपके जो है बांग्लादेश है, ठीक है। अब यूएसए तो क्या है कि बिल्कुल डेवलप हो चुका, ठीक है भाई, डेवलप हो गया, बहुत अच्छी बात है, इसने तो पूरे उत्सर्जन कर लिए, ठीक है, इंग्लैंड ने पूरे उत्सर्जन कर लिए। आपको पता ही है औद्योगिक क्रांति, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो आया था 1850 बाद में, उसी से तो इतना जो है मामला गंभीर हो गया। अब बांग्लादेश अब करने लगा है डेवलप। अगर यूएसए ये बोले बांग्लादेश को कि भाई आप जो है अपनी फैक्ट्री नहीं चलाओगे और कोयले का यूज नहीं करोगे क्योंकि इससे क्या है उत्सर्जन होता है, जलवायु परिवर्तन होता है, तो ये बांग्लादेश से बोलेगा यार आप तो डेवलप हो गए, अब हमारा क्या, हम ऐसे बैठे रहे, तो एक काम करो हम नहीं करेंगे तो आप हमें कुछ ऐसा फंड दीजिए जिससे आपने जो नुकसान करी है उसकी भरपाई हम कर पाए। बात समझ रहे हो? तो इस प्रकार का जो फंड है यही नुकसान और क्षति कोष है। जलवायु परिवर्तन के प्रति संवेदनशील विकासशील देशों को हुए नुकसान की भरपाई करने के लिए ये फंड बनाया जा रहा है। मैंने अभी आपको बताया इस फंड में, इस फंड का मैनेजमेंट कौन करेगा नहीं पता, इस फंड में फंड कितना होगा नहीं पता, इस फंड में कौन कौन कितना कितना कंट्रीब्यूट करेगा, ये सब चीजें COP 28 जो आने वाले साल में यानी इस साल में जो सम्मेलन होगा वो जो है उसके अंदर ये चीजें डिसाइड की जाएगी।
चलो, वहीं इस, अब देखो, इसका इंपॉर्टेंस इतना ज़्यादा था कि वहीं इस मामले में COP 27 यानी COP 27 जो है ना, ये जो मीटिंग हुई है, इसने एक ट्वीट करके कहा कि शर्म अल शेख यानी मिस्र में जो COP 27 में एक इतिहास रचा गया है, क्या इतिहास, क्या एक जो हिस्टोरिक बात हो गई है, सभी देश सहायता के लिए लंबे समय से प्रतीक्ष, प्रतीक्षित नुकसान और क्षति कोष की स्थापना पर सहमत हुए। यानी विकासशील देशों ने भी बोला और विकसित देशों ने भी बोला कि इस प्रकार का कोष बनाया जाए। और भारत ने वही घोषणा करी थी पिछले साल COP 26 में, जो ग्लासगो यूके में हुआ था, उसमें क्या घोषणा करी थी कि भारत जो है नेट ज़ीरो का टारगेट लेगा और 2070 तक नेट ज़ीरो कर देगा। अब ये नेट ज़ीरो क्या होता है तो एक बार समझ लीजिए। नेट ज़ीरो का मतलब होता है कि जैसे मान लो जितना आपने उत्सर्जन किया है, आपने वनों को, अपने फॉरेस्ट एरिया को इतना बढ़ा दिया कि जितना आपने उत्सर्जन किया है, वो जो वृक्ष आपने लगाए हैं, जो जंगल आपके पास है, वो जंगल उस पूरे की पूरी CO2 और जो इस प्रकार की गैसें हैं, ग्रीन हाउस गैसें, उनका अवशोषण कर लेगा। उसे कार्बन सिंक के नाम से जानते हैं। इस नाम से कार्बन सिंक, यानी कार्बन को सोखने वाला कार्बन सिंक। अब आपने बहुत सारी मात्रा में वन लगा दिए, फॉरेस्ट लगा दिए बहुत लंबी दूरी के अंदर। अब वो जो आपने कार्बन का उत्सर्जन किया है उसको पूरे के पूरे को सोख लेंगे तो वो कार्बन सिंक हो गए। तो इतने हम पेड़ लगा देंगे। अभी वर्तमान में आपको बता दूँ, मैं लगभग भारत में 33% वन होना अनिवार्य बताया गया है। हमारी जो 1988 और 1952 के अंदर जो फॉरेस्ट पॉलिसी है, जो वन नीति है भारत सरकार की, उसके अंदर 33% वन होना अनिवार्य है। और अगर कोई पहाड़ी क्षेत्र है तो वहां पर 60% एरिया में और मैदानी क्षेत्र है तो 20% एरिया में वन होना चाहिए। ये तो है नियम या हमारे देश की जो वो है टारगेट। और अभी है कितने? 24%, यानी भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्र के ज्योग्राफिकल एरिया के 24, 24% एरिया पर क्या है आपके फॉरेस्ट मिलते हैं। ठीक है, तो भारत इसको और इतना बढ़ा देगा कि जितना हम उत्सर्जन करेंगे वो सबका सब कार्बन सिंक के अंदर अवशोषित हो जाएगा और हमारा जो कार्बन उत्सर्जन हो जाएगा नेट जीरो हो जाएगा। मुझे उम्मीद है चीज आपको समझ आ रही होगी। तो ये इंडिया ने कब कहा? इंडिया ने COP 26 ग्लासगो के अंदर ही कह दिया था। 2070 तक शून्य उत्सर्जन का लक्ष्य है। प्रधानमंत्री साहब ने पिछले वर्ष 2021 के जलवायु परिवर्तन COP 26 में भारत के लिए 2070 तक शुद्ध शून्य उत्सर्जन लक्ष्य की घोषणा करेंगे। ठीक है, तो COP 26 कहाँ हुआ है? आपके ग्लासगो में हुआ है। ग्लासगो कहाँ है? आपके यूके के अंदर है। 2030 तक कम कार्बन उत्सर्जन वाली अपनी विद्युत क्षमता को 500 गीगावाट तक बढ़ाएगा। यानी हम जो है इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन तो करेंगे क्योंकि हमें आवश्यकता है, तो हम देखो कितनी 500 गीगावाट क्षमता तक जो है इस प्रकार की तकनीक से इस्तेमाल करेंगे कि जो है एमिशन जो उत्सर्जन है वो कम से कम हो। दूसरा 2030 तक, ठीक है, नवीकरणीय ऊर्जा यानी जो रिन्यूएबल एनर्जी है से अपनी कुल ऊर्जा का लगभग 50 परसेंट। मान लो हमें पूरे भारत के अंदर 100 जो है यूनिट बिजली चाहिए तो 50 यूनिट तो हम किससे बना देंगे? रिन्यूएबल एनर्जी से। इसलिए हमने सोलर अलायंस बनाया है, विंड एनर्जी पे फोकस है, सोलर एनर्जी पे फोकस है, ठीक है, और बायोमास पे फोकस है, वो इसीलिए बनाया है। तो ये ये लक्ष्य है हमारे जो हम कार्बन उत्सर्जन को कम करने को प्रेरित करते हैं। ठीक इसी प्रकार से आगे चलते हैं। वैश्विक थिंक टैंक है ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन की एक रिपोर्ट के अनुसार भारत के शुद्ध शून्य कार्बन उत्सर्जन लक्ष्य की ओर बढ़ने के लिए या 2050 तक देश की जीडीपी में 406 अरब डॉलर की वृद्धि होगी। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारी जो है जीडीपी लगभग 406 अरब डॉलर बन जाएगी। अब आपको दिमाग में आ रहा होगा ऐसा कैसे, उत्सर्जन नहीं हुआ तो कम हुआ, नहीं हुआ तो हमारी जो है जीडीपी कैसे बढ़ेगी? उसमें दिक्कत यह है कि जब उत्सर्जन होता है तो कई अन्य ऐसे कारण होते हैं जहां पर सरकार को पैसा खर्च करना पड़ता है इन उत्सर्जन के नेगेटिव इफेक्ट को रोकने के लिए। जब इमिशन होगा ही नहीं, उत्सर्जन होगा ही नहीं, तो वो नेगेटिव इफेक्ट आएंगे नहीं। वो नेगेटिव इफेक्ट नहीं आएंगे तो सरकार का जो पैसा था जो खर्च कर रही थी उन चीजों के नेगेटिव को, नेगेटिविटी को हटाने के लिए, वो उसके पास बचा रहेगा। और दूसरा इससे क्या होगा, स्वास्थ्य <coughs> आपका स्वास्थ्य हो, आपकी कोई और चीजें हो, डेवलपमेंट हो, विकास हो, सतत विकास हो, इन सब चीजों को एक साथ समेट करके ये आगे बढ़ता है। समझ गए? इसीलिए देखो क्या है, 2050 तक 406 अरब डॉलर की बात करता है और लगभग साढ़े तीन, साढ़े चार करोड़ के आसपास, चार पॉइंट तीन करोड़ के आसपास आपके एम्प्लॉयमेंट भी जो है इससे सर्जित होगा। 2070 तक हिंदुस्तान की घोषणा है और हिंदुस्तान की ये जो घोषणा है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी महत्वपूर्ण है, देश को बचाने के लिए महत्वपूर्ण है, Climate Change के लिए महत्वपूर्ण है, COP 27, 28 के लिए महत्वपूर्ण है, UNFCCC के लिए महत्वपूर्ण है और इस अर्थ प्लेनेट के लिए भी सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण आपकी ये जो है घोषणा है। केवल भारत ने नहीं, 50 से ज्यादा देशों ने अपनी नेट जीरो उत्सर्जन का डिक्लेरेशन किया है। अब देखना यह है कि ये कहाँ तक सफल हो पाते हैं और कहाँ तक इसके लिए जो है प्रयास करते हैं लगातार। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं साथियों। Getting India to net zero की एक रिपोर्ट है, उसके अनुसार भारत 2070 तक अपने शून्य शुद्ध शून्य उत्सर्जन लक्ष्य को प्राप्त करना चाहता है तो उसे लगभग 10.1 ट्रिलियन डॉलर के निवेश की आवश्यकता है। इन्वेस्टमेंट चाहिए भैया, पैसा चाहिए। अभी बताया लॉस एंड डैमेज फंड बनेगा, वो यही काम करेगा। समझ में आ गई बात? क्या है शून्य उत्सर्जन, मैंने आपको समझा दिया है एक साधारण भाषा में। और देखिए, किसी देश के उत्सर्जन की भरपाई वातावरण से greenhouse गैसों के अवशोषण और हटाने से होती है। इसके वनों जैसे अधिक कार्बन सिंक बनाकर उत्सर्जन के अवशोषण को बढ़ाया जा सकता है। तो ये है आपके शून्य उत्सर्जन। अब साथियों एक जो है चर्चा का विषय और है, एक COP ट्वेंटी जो है COP अब 2015 में जो COP 21 हुआ था, इसको लेकर भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है, आर एस मेंस में भी पूछा गया है। COP 21 जो है वो पेरिस एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है। कई बार आपने देखा होगा, अभी जी ट्वेंटी में भी हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये बोला था कि हम पेरिस एग्रीमेंट को लेकर बड़े ही सेंसिटिव हैं और उसकी जो एम है उन्हें प्राप्त करना चाहते हैं। तो क्या है पेरिस एग्रीमेंट, देख लीजिए एक बार। जलवायु परिवर्तन पर कानूनी रूप से बाध्यकारी इंटरनेशनल ट्रीटी है। दिसंबर 2015 पेरिस के अंदर एक COP 21, यही COP जो 27 अभी हुआ है, यही COP 21 आयोजित किया गया था। 196 देशों ने इसमें भाग लिया था। और इसकी खास बात क्या थी, इसकी सबसे ज्यादा खास बात यह थी, औद्योगिक स्तरों की तुलना में, यानी 1850 के समय जब औद्योगिक क्रांति शुरू हुई थी, उसकी तुलना में ग्लोबल वार्मिंग को 2 डिग्री सेल्सियस कम करना, यानी <clears throat> जितना मतलब वो लेवल था कि ग्लोबल वार्मिंग जिस जिस लिमिट से बढ़ रही है वहां से 2 डिग्री सेल्सियस कम करना और अधिकतम, और कोशिश ये करेंगे कि टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस नहीं 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित करना, ये जो है इसका मेन इंपॉर्टेंट टारगेट था। ठीक है, औद्योगिक स्तरों की तुलना में ग्लोबल वार्मिंग को 2 डिग्री सेल्सियस से कम करना और अधिमानतः है इसे 1.5 डिग्री सेल्सियस तक ही सीमित करना, यानी हो सकता है 2 डिग्री सेल्सियस तापमान बढ़ जाए, ठीक है, लेकिन फिर भी हम ये कोशिश करेंगे कि 1.5 डिग्री ही बढ़े या उससे भी कम बढ़े। इस तरह के जो प्रयास है इसके अंदर किए गए हैं। बहुत सारा एक लंबा पूरा का पूरा इस पर क्लास होता है पूरा पेरिस एग्रीमेंट पे, मैं आपको बता दूंगा एक दिन जब क्लाइमेट वाला टॉपिक पढ़ाऊंगा तब, ठीक है। तो साथियों ये थी एक छोटी सी क्लास जिसके बारे में चर्चा करना जरूरी था और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है। COP जो आपके, आपके जो COP 27 है ये कहाँ पर हुआ है, ये आपके 2022 में एक Conference of Party UNFCCC का जो समिट है उसे COP के नाम से जानते हैं। 1995 में पहला बर्लिन में हुआ था, 1997 क्योटो के अंदर हुआ है। इसके अलावा आपके जो है इंडिया के अंदर भी दिल्ली के अंदर COP का समिट हुआ है। अभी 20 जो सिक्स सम्मेलन था जो लास्ट वाला वो ग्लासगो यूके में हुआ है और 27 जो है आपके मिस्र में हुआ है। नेक्स्ट जो है, और इस मिस्र वाले में सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या हुई, लॉस एंड डैमेज फंड की बात हुई, जिसके ऊपर जो डिस्कशन होगा और जिसका जो मैनेजमेंट होगा वो COP 28 के अंदर डिसाइड किया जाएगा। तो साथियों ये थी छोटी सी चर्चा जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से महत्वपूर्ण है और आपके एग्जाम के लिए थोड़ा खास बात है। नोट्स बनाइए और एक कॉपी में लिखते रहिए, बहुत ही शानदार तरीके से आने वाले समय में आपको बहुत हेल्पफुल होगा। तो साथियों आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक जो होगा वो हमारा वो होगा नेपाल के अंदर बदली सरकार, क्या है भारत के लिए मायने और क्या है भारत और नेपाल संबंधों का इतिहास। साथियों आज के लिए इतना ही। अपना ध्यान रखिएगा, खुशियां बांटते रहिएगा, अपना स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा और अपनी पढ़ाई को लगातार आगे बढ़ाइएगा। Thank you for watching. इसे आप लाइक शेयर और अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं जिससे सभी को जो है फायदा हो। Thank you so much, thank you. अपना ध्यान रखिए, take care, have a good day.